अगर आपके भी प्रेगनेंसी में खून की कमी हो गई है, अगर आपको भी एनीमिया की शिकायत हो गई है, हीमोग्लोबिन का लेवल कम हो गया है, तो आज के वीडियो में हम जानेंगे कि आप अपने डाइट में क्या कौन-कौन सी चीज़ें ऐसे इंक्लूड करेंगे जिससे कि आपका जो ब्लड का लेवल है बिल्कुल ही बढ़ जाएगा। फ्रेंड्स, जब आपका हीमोग्लोबिन कम हो जाता है तो इससे प्रेगनेंसी में बहुत ही जो है समस्याओं का सामना करना पड़ता है। सबसे पहले तो जब ब्लड की कमी हो जाएगी तो आपका एनीमिया का खतरा बढ़ जाएगा, हीमोग्लोबिन की कमी हो जाएगी तो आपको भी समस्याएं आने लगेंगी, बहुत सारी दिक्कतें आपके सामने आने लगेगी, आपके शिशु का विकास अच्छे से नहीं होगा, जो भी शिशु का ग्रोथ हो रहा है उस ग्रोथ में रुकावटें आने लगेगी। इसके साथ साथ फ्रेंड्स, आपका जो शिशु है बिल्कुल उसको वीकनेस हो जाएगी और बिल्कुल ही वो वीक हो जाएगा। आपको ऐसा महसूस होने लगेगा कि आप बिल्कुल वीक हो गई हैं और अंदर आपका शिशु भी बिल्कुल वीक हो जाएगा, उसको भी बहुत सारी समस्याएं आने लगेंगी, बहुत ज़्यादा आपको दिक्कतें होने लगेंगी अगर आपका हीमोग्लोबिन लेवल कम रहेगा तो। 12 पॉइंट आपको 11 से लेकर 14 के बीच में आपका हीमोग्लोबिन लेवल रहना चाहिए। हीमोग्लोबिन का जो स्तर होता है, जो अल्ट्रासाउंड वगैरह में होता है, उसमें से आपको अगर 10 पॉइंट भी है तब तो जो है नॉर्मल है, ठीक है, लेकिन 11 से 14 के बीच में आपको उसको लाना ही लाना है और इससे कम नहीं होनी चाहिए। इसके बाद फ्रेंड्स, हीमोग्लोबिन लेवल जो होता है वो बहुत ज़रूरी होता है आपके लिए। अगर आपके अंदर ब्लड की कमी रहेगी तो बीपी आपका हाई हो जाएगा, शुगर, शुगर लेवल कम हो जाएगा, आपके शिशु की ग्रोथ रुक जाएगी, आपके साथ भी बहुत सारी चीज़ें होने लगती हैं। तो इसको बढ़ाना आपको काफ़ी ज़रूरी है। इसके साथ साथ आपको आपके जो शिशु हैं उसमें भी जॉइंटिस का समस्या आने लगेगा, उसके में भी एनीमिया का समस्या होने लगेगी। अगर आपको हीमोग्लोबिन लेवल बढ़ाना है तो इन सारे टिप्सों का आपको इस्तेमाल ज़रूर करना चाहिए। सबसे पहले फ्रेंड्स, आपको करने क्या है कि आपको सुबह सुबह में एक नारियल पानी ज़रूर पीने चाहिए। इससे क्या होता है, इससे आपकी जो है, जो आपका इम्यूनिटी सिस्टम जो वीक हो गया है उसमें गैस कॉन्स्टिपेशन थोड़ा कम बनते हैं, गैस कॉन्स्टिपेशन से आपको थोड़ा सा इसमें राहत मिलती है। इसके साथ साथ अगर आपको बहुत ज़्यादा गैस कॉन्स्टिपेशन बनते हैं तो थोड़ा सा आपको क्या करना है कि थोड़ा जो आप डाइट ले रहे हो उसको 3 से 4 भाग में बिल्कुल ही डिवाइड कर दो, बिल्कुल डिवाइड करके तो ही खाओ। उसके साथ फ्रेंड्स, आपको हरी पत्तेदार सब्जियों का बहुत ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करना चाहिए। कम से कम हफ्ते में 3 से 4 दिन आपको हरी पत्तेदार सब्जियों का इस्तेमाल अपने डाइट में ज़रूर से ज़रूर करने चाहिए। दूसरा हो गया ड्राई फ्रूट्स। ड्राई फ्रूट्स का आपको अपने डाइट में इस्तेमाल ज़रूर करने चाहिए। ड्राई फ्रूट्स ऐसी चीज़ होती है जो कि आप अपने डाइट में लोगे तो इससे आपके शिशु की ब्रेन की ग्रोथ होती है, उसकी हड्डियों की ग्रोथ होती है, उसका यानी कि ओवरऑल उसके लिए काफ़ी ज़रूरी है।
जो आपका ड्राई फ्रूट्स होता है, इसमें आप जो है मखाना भी ले सकते हो, ये भी काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। उसके बाद आप आलमंड्स यानी कि बादाम हो गया, अखरोट हो गया, इन सारे चीज़ों को आप अपने डाइट में इंक्लूड करें। बादाम से आपके शिशु का जो भी जो भी प्रक्रियाएं हैं, हड्डियां वगैरह हैं, मजबूत होती हैं। इसके बाद जो आपका अखरोट है, इसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड बहुत ज़्यादा मात्रा में मिलता है, जिससे कि आपके शिशु के ब्रेन के डेवलपमेंट के लिए काफ़ी ज़रूरी होता है। तो आप इन चीज़ों को अपने डाइट में ज़रूर इस्तेमाल करें। खजूर हो गया, खजूर को आपको पहले महीने से नहीं लेना है क्योंकि खजूर थोड़ा सा इसकी तासीर गर्म होती है। आप पाँचवें महीने के बाद से खजूर, अंजीर, ये सारी चीज़ों का इस्तेमाल करो। और पहले महीने से आप किशमिश हो गया, इसके बाद अखरोट हो गया, बादाम हो गया, इन सारे चीज़ों को क्या करो कि सबसे पहले तो रात को इसको साफ़ करके, वाश करके रात को पानी में जो है डिप करके रख दो, यानी कि भिगो देना है। भिगो के और छिलका उतार लेना है बादाम का। अगर ऐसे आप खाओगे तो ये आपको गर्म नहीं करेगा, क्योंकि कितनी महिलाओं को क्या होता है कि गर्म करने लगता है, क्योंकि ये सारी चीज़ थोड़ा सा गर्म तासीर की होती है, तो ये सारी चीज़ गर्म करने लगती है। तो जब जब गर्म आपको करने लगेंगी तो नुकसान आपको करने लगेगा। तो इसको, इसकी गर्मी से बचने के लिए आपको रात को इसको भिगो देना है। भिगो के ही आपको सुबह में इसका इस्तेमाल कर लेना है। दो काजू हो गया, तीन से चार बादाम हो गया, दो दो से तीन अखरोट हो गया, दस से पंद्रह किशमिश हो गया, ये सारी चीज़ों को भिगो दो। भिगो के अपना सुबह में इसका आप दूध में भी खा सकते हो, कच्चा भी खा सकते हो, जैसे आपको इच्छा करे वैसे आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो, आप इसका सेवन कर सकते हो। उसके बाद फ्रेंड्स आपको फ्रूट्स में आपको एक जो है अनार, आधा चुकंदर और इसके साथ आपको सेब, एप्पल, ये तीन चीज़ों को आपको अपने डाइट में डेली का डेली इंक्लूड करना है। अगर फ्रेंड्स ये तीन चीज़ों को इंक्लूड करोगे अपने डाइट में तो पंद्रह दिन में ही आपका जो हीमोग्लोबिन का स्तर है स्तर है वो बढ़ जाएगा और उसका लेवल पूरा बढ़ जाएगा, जितना चाहिए उतना में मेंटेन वो हो जाएगा। तो इन तीनों को ज़रूर अपने डाइट में इस्तेमाल करो। एक छोटा सा अनार या फिर सौ एम एल आप अनार का जूस ले सकते हो। इसके साथ एक एप्पल, मतलब थोड़ा सा बीच बीच में आपको इसको लेना है। जैसे कि आपने सुबह में अनार खा लिया, इसके बाद दोपहर में चुकंदर खा लिया, फिर जब थो छोटी मोटी भूख लगी तो थोड़ा सा आपने एप्पल वगैरह खा लिया या फिर चुकंदर जो है चुकंदर का सैलेड वगैरह ले लिया। तो इस तरह अगर आप इसको इस्तेमाल करोगे तो आपका पेट भी भरा रहेगा और आपको न्यूट्रिशन भी मिलेगा और आपके शिशु के जो विकास है उसकी भी ग्रोथ अच्छे से होगी और आपको एनीमिया का खतरा भी नहीं रहेगा, हीमोग्लोबिन का स्तर भी आप में ठीक ठाक हो जाएगा। उसके साथ फ्रेंड्स आपको एक चीज़ का और ख्याल रखना है कि जैसे कि आप जो है जो भी अनाजें खा रहे हो, यानी कि रोटी, दाल, चावल ऐसे करके खा रहे हो, तो इसमें आपको क्या करना है कि इकट्ठे एक बार खाना आपको नहीं खाना है, थोड़ा-थोड़ा करके आपको अपने डाइट को जो है बांट देना है, डिवाइड कर देना है। इससे भी आपको काफ़ी हेल्प मिलता है।
उसके साथ फ्रेंड्स अपने दाल में, अपने जो है डाइट में दालों का इस्तेमाल आपको बहुत ज़्यादा करने हैं। जितने भी प्रकार के दालें आती हैं उसको अपने डाइट में ज़रूर से ज़रूर इंक्लूड करें, क्योंकि इसमें प्रोटीन मात्रा जो ये दालें होती हैं ना, इसमें प्रोटीन बहुत ज़्यादा मात्रा में मिलती है, तो ये प्रोटीन का सोर्स होता है। तो ये प्रोटीन का सोर्स होने की वजह से आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट करेगा। इसके साथ आपको, आप डॉक्टर के पास गए हो तो डॉक्टर आपको आयरन, विटामिन, कैल्शियम, ये प्रोटीन पाउडर, ये सारी चीज़ देती हैं। तो जो आयरन होता है ना, आयरन, जब आयरन का आप मेडिसिन लेते हो तो इसको आपको आपकी बॉडी में ये एब्जॉर्ब बहुत जल्दी नहीं होता है, ये आपकी बॉडी में बहुत ज़्यादा ये मिल जो है घुलता मिलता नहीं है। तो इसके एब्जॉर्प्शन के लिए आपको क्या करना है कि एक विटामिन सी युक्त चीज़ों का इस्तेमाल करना है, फल का इस्तेमाल करना है। इसमें आधा नींबू का इस्तेमाल कर सकते हो, इसके साथ साथ एक मौसमी मौसमी का इस्तेमाल कर सकते हो, या फिर एक जो है आंवला का थोड़ा सा चटनी वगैरह बना के खा सकते हो।
के बारे में हम जानेंगे। तो video में को पूरा देखिएगा और video में बने रहिएगा ताकि आपको भी कुछ इस video से नॉलेज मिल सके।
विटामिन सी वाले चीज़ों का आप इस्तेमाल कर सकते हो।
सबसे पहले जानते हैं फ्रेंड्स प्रेगनेंसी का तीसरा महीना।
इससे क्या होता है कि आपके जो आयरन आप लेते हो ना, उस वो बहुत जल्दी आपकी बॉडी में घुल जाता है, उसका एब्जॉर्प्शन बहुत जल्दी होता है।
प्रेगनेंसी का तीसरा महीना बहुत ही फ्रेंड्स क्रिटिकल होता है, क्योंकि ये तीसरा महीना जो होता है बहुत ही जो है खतरों से भरा रहता है।
तो विटामिन सी युक्त चीज़ों का आपको अपने डाइट में इस्तेमाल करना है।
इस महीने में आपका मिसकैरेज होने का चांस बहुत ज़्यादा होता है, बहुत ज़्यादा, क्योंकि ये महीना आपके लिए एक नया जो है चैलेंज लेके आता है।
ऑरेंज का इस्तेमाल करो, सबसे बेस्ट होता है ऑरेंज, क्योंकि ऑरेंज आपको जो है खट्टा का खट्टा फल है, विटामिन सी भी इसमें मिलती है। और दूसरी बात कि फ्रेंड्स ऑरेंज आपके शिशु के लिए काफ़ी ज़रूरी होता है।
सबसे पहले तो इस महीने में आपको जो मेलेनिन हार्मोन है उसकी बढ़त होने लगती है आपके शरीर में।
ऑरेंज खाने से आपके शिशु के जो हेयर होता है बहुत चमकीला होता है और उसकी जो स्किन होती है वो भी बहुत ही चमकीली होती है।
जो हार्मोन होते हैं उसमें चेंजेज आने लगते हैं, उसमें एक मेलेनिन हार्मोन होता है, उसके बढ़ने की वजह से आपका डार्क सर्कल जहाँ जहाँ है वहाँ वहाँ आपको बढ़ोतरी होने लगे लगती है।
तो आप ऐसे करके अपना विटामिन सी युक्त वाले चीज़ों का इस्तेमाल कर सकते हो, क्योंकि ये आपके आयरन के एब्जॉर्प्शन के लिए बहुत ज़रूरी है।
कितनी महिलाओं का जो नाभि के ऊपर लाइनिंग बनती है वो बिल्कुल डार्क बनने लगते हैं।
उसके साथ सबसे बड़ी बात फ्रेंड्स कि आपको स्ट्रेस नहीं लेने हैं।
उसके साथ उनका ब्रेस्ट का जो निप्पल का एरिया है वहाँ पे डार्कनेस महसूस होने लगता है।
अगर आपका स्ट्रेस लेवल हाई रहेगा और आपके अंदर हर चीज़ ठीक रहेगी तो आपको तो normal delivery तो होगी नहीं।
उसके साथ साथ आपके आँखों के नीचे काला जो घेरा होता है, आँखों के नीचे डार्क होता है ना, वहाँ पे आपको और भी ज़्यादा डार्क महसूस होने लगता है।
और दूसरी बात फ्रेंड्स कि आपका बीपी हाई हो जाएगा। बीपी हाई की वजह से ही आप नौ महीने तक परेशान रहोगे।
आपकी त्वचा डल होने लगती है, आपके त्वचा पे चेहरे पे कील मुहासे झाइयाँ वगैरह निकलने लगती हैं।
तो किसी भी प्रकार का स्ट्रेस आपको नहीं लेना है, ए टू जेड किसी भी प्रकार का स्ट्रेस नहीं लेना है।
और हाँ फ्रेंड्स, ये बहुत जो है बहुत सारी महिलाओं में नहीं भी होता है।
इस स्ट्रेस लेवल को आपको थोड़े कम करने पड़ेंगे तो ही आपका जो प्रेगनेंसी है वो स्मूथली चल पाएगा।
कितनी महिलाओं का मेलेनिन हार्मोन बढ़ने की वजह से उनका जो चेहरा है बिल्कुल खिल जाता है, उनका चेहरा बिल्कुल ही हैप्पी हो जाता है, उनका चेहरा बिल्कुल जो है खिला खिला महसूस होने लगता है, डल नहीं होता है।
I hope friends कि ये video आपके कुछ काम का लगा होगा तो चैनल को जरूर सपोर्ट करिएगा। मिलते हैं अगले video में, तब तक thank you for watching, bye bye, take care, धन्यवाद।
तो कितनी महिलाओं।